इंसान जब सफलता के शिखर पर होता है तो उसके चाहने वालों की भारी भीड़ उसके साथ होती है। इसके साथ ही उसके दुश्मनों की फहरिस्त भी उतनी ही लंबी होती है। आज हम आपको एक ऐसे ही सफलतम शख्स से रूबरू करवाने जा रहे हैं, जिन्होंने शून्य से शिखर तक का सफर तय कर अपना एक अलग ही मुकाम बनाया है और आज वो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। हम बात कर रहे हैं सफलतम बिजनेसमैन और बड़े शराब कारोबारी विजय बहादुर सिंह उर्फ नन्हे सिंह ठाकुर की, जिनका आज जन्मदिन है। 15 अक्टूबर 1971 को उत्तर प्रदेश के जिला सुल्तानपुर में जन्मे नन्हे सिंह ने बहुत कम उम्र में एक बड़ा मुकाम हासिल किया है। बिजनेसमैन होने के साथ ही वे एक गैर राजनीतिक व्यक्ति हैं, फिर भी धार जिले की राजनीति में उनका खासा दखल है। हालांकि वे इस बात को स्वीकारते नहीं हैं। इस समय माहौल चुनावी है और हर कहीं चर्चा चुनाव की चल रही है। तमाम उम्मीदवारों को लेकर चर्चा चल रही है, पर इन सब के बीच एक शख्स ऐसा जो हर समय चर्चा में बना रहता है, चाहे चर्चा राजनीतिक गलियारों में हो या बिजनेस की गलियों में। हम बात कर रहे हैं विजय बहादुर सिंह ठाकुर नन्हे सिंह की, जिनका आज जन्मदिन है। आइए हम बात करते हैं उनसे कि उनका शून्य से शिखर तक का यह सफ़र कैसा रहा। नन्हे सिंह जी, आ, आज आपका जन्मदिन है, जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई आपको। आप क्या कुछ रहेगा आज जन्मदिन पर, किस तरह से मनाते हैं हर बार अपना जन्मदिन?
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब। नॉर्मल बनाते हैं भैया, सुबह पूजा पाठ करके मंदिर जाएंगे, फिर आके अपने इष्ट मित्रों से बैठ के मुलाकात होती है।
जी, मतलब कोई बहुत बड़ा विशेष आयोजन, पार्टी सेलिब्रेशन इस तरह कुछ नहीं?
बाकी कोई और ख़ास नहीं रहता है। नहीं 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 नहीं, बस लोगों से मुलाकात करना, मंदिर जाना, कहीं गौशाला वगैरह चले जाते हैं, वृद्धाश्रम,
अच्छा, पूरा धार्मिक तौर पे ही मनाते हैं पूरा जन्म।
जहाँ अपने मन को संतुष्टि मिलती है वहाँ जाता हूँ।
आज नन्हे सिंह ठाकुर की पहचान एक बहुत बड़े बिजनेसमैन के रूप में है पूरे ज़िले भर में, बल्कि कहें कि आसपास के दो तीन ज़िलों में एक नाम चलता है एक सफलतम बिजनेसमैन का। तो कहीं ना कहीं शुरुआती दिन बहुत संघर्षपूर्ण रहे थे, एक छोटी सी शुरुआत थी, तो शून्य से शिखर तक का सफ़र आपने कैसे तय किया और इस सफलता के पीछे किसको श्रेय देते हैं आप, क्या मानते हैं?
एट्टी नाइन में हम धार आए, हमने सात सौ रुपये महीना में नौकरी करी। धार वालों का बहुत सहयोग रहा, इष्ट मित्रों का संघर्ष भी खूब रहा। माता जी की कृपा से आज छोटा मोटा बिजनेस व्यापार है, लोगों का प्रेम है और अच्छा चल रहा सब कुछ। बहुत बड़ा व्यापार ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा व्यापार मेरा बहुत बड़ा नाम है। लोग कुछ भी कहे, अपने अपने व्यवस्थाओं में रहते हैं और लोगों को मिलजुल के लेके चलते हैं। जिसने अपना साथ दिया है, जिसने नहीं भी दिया है, सबका धन्यवाद। धार में वालों ने मेरा बहुत सहयोग करा है। बाकी सब अच्छा है जो भी चल रहा है, भगवान की कृपा है।
जिस मुकाम पे है आज एक बहुत बड़ा मुकाम है, लोग कई लोगों के लिए आज भी ये मुकाम एक सपना होता है। तो आगे क्या लक्ष्य है, किस मुकाम तक जाना है और और कोई लक्ष्य बना रखा है जीवन में कि इस मुकाम तक पहुंचना है?
मेरा कोई लक्ष्य नहीं भाई साहब, भगवान ने जो दिया बहुत है, तो सभी का प्रेम बना रहे, सबसे मेरे अच्छे संबंध हैं, सबसे संबंध बने रहें। बाकी ऐसा कोई लक्ष्य नहीं है। बाकी ऊपर वाला जहाँ पहुँचाएगा, हर आदमी की इच्छा होती है कि हम अच्छे से अच्छी मुकाम पे पहुँचें, तो प्रभु ने बहुत दिया है, ऐसा कोई अब लालच स्वार्थ नहीं है, बस जो बना है बना रहे।
ज़िले भर में ज़िले भर में तमाम सामाजिक धार्मिक कार्यक्रम होते हैं, उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं, लोगों का सहयोग करते हैं। तो समाज सेवा में भी आपका काफ़ी नाम है और लोग इस बात की चर्चा भी करते हैं।
अब समाज सेवा भी है, लोगों ने अपनी मदद करी है, तो भगवान का जो दिया हुआ है उसमें से देते हैं सबको। जहाँ जो बोलता है सभी की मदद करता हूँ, मेरे से जो बन पाता है।
जिस सफलता के जिस शिखर पे है, यहाँ से तमाम लोग जो है वो अगली दिशा जो होती है वो राजनीति की होती है। और कई बार चर्चा चली कि नन्हे सिंह ठाकुर आज नहीं तो कल राजनीति में जाएंगे, कई बार इस तरह की चर्चाएं भी चली।
नहीं भाई साहब, राजनीति मेरा पेशा नहीं है, सभी से मेरे संबंध हैं, बस यही बना रहे और कुछ नहीं।
कभी राजनीति में जाने के बारे में सोचा है?
नहीं, कभी जीवन में नहीं।
मतलब कभी कभी नहीं जाएंगे राजनीति में?
नहीं नहीं, राजनीति मैं कभी नहीं कर सकता हूँ।
कई बार चर्चाएं हुई कि नन्हे सिंह ठाकुर राजनीति की पगडंडियों पर जो है वो सफ़र करेंगे।
नहीं नहीं नहीं, हम राजनीति हमारे बस की नहीं है, मैं राजनीति में जाना भी नहीं चाहता हूँ। हाँ, मेरा सभी से संबंध है, सभी से संबंध मेरे बरकरार रहे बस।
आप राजनीति में नहीं हैं, फिर भी कई बड़े नेताओं के साथ आपके नाम जुड़े हुए हैं। तमाम राजनीतिक गलियारों में, राजनीतिक सुर्खियों में आप बने रहते हैं, तो ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि नन्हे सिंह ठाकुर राजनीति में गहरी पेट रखते हैं।
लोग मेरी मदद करते हैं, मैं लोगों के लिए खड़ा रहता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। संबंध मेरे सभी से हैं, कुछ एक आधे लोगों को छोड़ के, बाकी मेरे सभी से संबंध हैं। मेरा कोई ना दोस्त है ना कोई दुश्मन, मैं सबको अपना वो मानता हूँ। बाकी राजनीति से मैं बहुत दूर रहता हूँ।
चुनाव जब जब आते हैं तब तब नन्हे सिंह जी की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। या कहा जाता है कि कोई भी चुनाव आपके सहयोग के बिना संभव नहीं हो पाता, इसमें कितना आप सहमत हैं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जहाँ रहता हूँ खुल के रहता हूँ और जिस तन मन धन से अपन सहयोग करते हैं। ऐसा कुछ नहीं कि हमारे बिना चुनाव नहीं होता है या हम चुनाव जीता हरा देते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं जहाँ जिसके साथ हूँ वहीं सदैव रहूँगा, चाहे ऊंच नीच कुछ भी हो।
कई बार ये भी बातें सामने आई कि कुछ राजनीतिक निर्णय जो जिला स्तर पे या कहीं होते हैं उसमें आपकी बहुत भूमिका होती है कि आपके वजह से ये निर्णय हुआ, इस तरह की बातें भी कई बार सामने आई। कितना इत्तेफाक रखते हैं इन बातों से?
नहीं, सब ये सब बातें ठीक नहीं हैं। हमारे लायक कोई काम होता है तो विनम्रता से मैं जोड़ता हूँ लोगों को, मैं तोड़ता नहीं हूँ।
नाम भी विशेष पार्टियों से जुड़े रहते हैं तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि आने वाले समय में अगर कुछ बदलाव होते हैं या सत्ता परिवर्तित होती है तो उसमें कहीं ना कहीं कोई प्रभाव वाली बात देखते हैं इस तरह की।
नहीं, कभी नहीं। मैं सब चीज़ों में उलझना नहीं चाहता हूँ।
मतलब तमाम राजनीतिक गलियारों में जो चर्चाएँ रही है वो उनसे आप इत्तेफाक नहीं रखते।
नहीं।
तो
लोग कयास कुछ भी लगाएँ तो राजनीति हमारे बस की नहीं है।
अच्छा, इन सब के बीच में कोई शौक आपके हैं जो आज भी जिस शौक को आपने ज़िंदा रखा है?
मैं, मेरे परिवार, मेरे इष्ट मित्र, मेरे चाहने वाले, मैं सबका भला चाहता हूँ। मैं सबको लेकर चलना चाहता हूँ। बाकी मेरा कोई दूसरा कोई शौक़ नहीं है। पूजा पाठ में ध्यान लगाता हूँ, उल्टे काम करता नहीं हूँ, किसी का नुकसान करता नहीं हूँ। मुझे जो बनता है बन पड़ता है, मैं वो करता हूँ। बाकी गलत चीज़ों से देख के मैं रास्ता पलट लेता हूँ।
कोई और किसी तरह किसी खेल का शौक या म्यूज़िक या और किस तरह की कोई हॉबी घूमने फिरने की आपकी जो आज भी बनी हुई है और कहीं ना कहीं लगता है कि व्यस्तता भरे जीवन में उसको आप टाइम नहीं दे पा रहे?
खेल कूद में मुझे कबड्डी बहुत पसंद है। बाकी घूमने फिरने का कोई शौक़ नहीं है। तीर्थ धाम जाने की बहुत इच्छा रहती है। बाकी ऐसा कोई शौक़ नहीं है मुझे। पूजा पाठ में मन लगता है। घूमने में कहीं भी जाता हूँ तो सिर्फ तीर्थ स्थल पर, बाकी घूमने वूमने का कहीं शौक़ नहीं है, न विदेश न हिंदुस्तान में कहीं। धार मेरे लिए सर्वोपरि है, धार में ही मुझे अच्छा लगता है।
तो ये थे नन्हे सिंह जी ठाकुर जो बता रहे हैं कि पूरी तरह से जो है वो धार्मिक रूप से ही अपना जीवन यापन करते हैं। दूसरी बात कि राजनीतिक गलियारों में भले ही इनका नाम कई बार लिया जाता हो, पर ये इन चीज़ों से इत्तेफाक नहीं रखते और ना ही भविष्य में इनकी कोई राजनीति की तरफ जाने की इस तरह की मंशा है। Discover News के लिए दीपक सिंह चौहान।